नमस्कार साथियों, मैं योगेश गुप्ता एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। कैसे भाई सब लोग? अभी मैं थोड़ा सा आज का जो टॉपिक है ना वो हम लोगों का थोड़ा सा एग्जाम से हटके, आज चार जून को सुबह वाली शिफ्ट में मैं इसरो का एग्जाम देके आया हूं, Indian Space Research Organisation ISRO का एग्जाम देके आया हूं। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं अपना एक्सपीरियंस आप लोग के साथ साझा करूं कि इसरो के एग्जाम में टोटल कितने क्वेश्चन आए थे और वो सारे के सारे क्वेश्चन किस किस टॉपिक से आए थे और इसका cut off क्या जाता है या क्या जा सकता है इस वाले पेपर का। ओके, तो अगले दस मिनट में मैं आपको जितना भी मैंने आज एक्सपीरियंस गेन किया वो सारा का सारा एक्सपीरियंस आपके साथ साझा करूंगा। ठीक है, जो अभी इसरो का एग्जाम हुआ था, पहले मैं बता दूं ये एग्जाम था सतीश धवन स्पेस सेंटर, है ना, सतीश धवन स्पेस सेंटर का ये एग्जाम था। टोटल जो नंबर ऑफ क्वेश्चन थे वो तुम्हारे अस्सी थे। अस्सी क्वेश्चन इसलिए थे क्योंकि पिछली बार अभी तक क्वेश्चन आते थे साठ, लेकिन वो नब्बे मिनट देते थे। लेकिन इस बार जो अस्सी क्वेश्चन आए हैं टोटल आपको जो समय दिया गया है वो दो घंटा। एक्चुअली मैं बता दूं इस दो घंटे के पेपर में, एक सौ बीस मिनट के पेपर में जो तुम्हारे अस्सी क्वेश्चन थे उसमें मैं आपको बताऊं न्यूमेरिकल का वेटेज कितना था है। इस अस्सी क्वेश्चन में आप कह सकते हो कि कम से कम कम से कम ना रहे होंगे तो पचास न्यूमेरिकल थे। हाँ, आप कह सकते हो पचास कम से कम न्यूमेरिकल थे, छोटे बड़े मिलाकर टोटल पचास न्यूमेरिकल थे। उसके साथ साथ मैं आपको बता दूं पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस क्वेश्चन पूरे मैकेनिकल की थ्योरी थी, पूरे मैकेनिकल की थ्योरी, और लगभग पांच क्वेश्चन जो है वो गणित के भी आए थे। और गणित के वो कौन कौन से क्वेश्चन थे, एक तो बच्चा दो क्वेश्चन तो तुम्हारे स्ट्रेट लाइन के थे, वो भी दो स्ट्रेट लाइन में से मैं आपको बता दूं परपेंडिकुलर स्ट्रेट लाइन के थे। एक क्वेश्चन मैट्रिक्स का था, लगभग एक क्वेश्चन शायद एवरेज का था। ओके, ऐसे बिल्कुल मिला के पांच क्वेश्चन तुम्हारे गणित के आए थे और मैं बताऊं कम से कम पचास न्यूमेरिकल आए थे। इससे कम नहीं। न्यूमेरिकल का स्टैंडर्ड क्या था, कौन कौन से ए, कह सकते हो कि चैप्टर से हम लोगों के ज्यादा न्यूमेरिकल आए थे वो भी मैं आपको बता दूं। थ्योरी तो ऐसा है कि सबसे लगभग बराबर आई थी, है ना। तो मैं आपको बता दूं, सबसे पहले मैं बात करता हूं थर्मोडायनेमिक्स की। ये जो थर्मोडायनेमिक्स है इससे कम से कम जो है क्वेश्चन की जो संख्या थी वो लगभग पांच से छह थी। हाँ, और पांच से छह क्वेश्चन में से दो क्वेश्चन तो सिर्फ उसी बात के थे कि हीट इंजन की दक्षता और रेफ्रिजरेटर की दक्षता पूछी जा रही थी। मतलब हीट इंजन की दक्षता तुम्हें दे दी पचहत्तर परसेंट, सेम ही क्वेश्चन था थर्मोडायनेमिक्स में कि हीट इंजन की दक्षता दे दी सेवेंटी फाइव परसेंट, और सेवेंटी फाइव परसेंट का मतलब होता है दो तीन बटे चार। ओके, और तुमसे रेफ्रिजरेटर की दक्षता पूछी जा रही है तो पहले रेफ्रिजरेटर मत निकालना, पहले सी ओ पी निकाल लेना हीट पंप की। तो देखो फॉर्मूला होता है कि हीट इंजन की दक्षता और सी ओ पी पंप का मल्टीप्लाई वन के बराबर, तो सी ओ पी ऑफ पंप अगर कोई पूछे तो कितना हो जाएगा, तो कह देना चार बटे तीन। और रेफ्रिजरेटर की अगर कोई सी ओ पी पूछे तो इसमें से एक तुम्हें घटाना पड़ेगा, यानी एक बटे तीन। सेम यही प्रश्न आया था।
और इसी तरह का एक और प्रश्न क्वेश्चन आया था, न्यूमेरिकल था, जिसमें डेटा यहाँ पचहत्तर परसेंट ना देकर पच्चीस परसेंट दिया हुआ था। ओके, तो थर्मोडायनेमिक्स से टोटल पांच से छह सवाल आए थे, जिसमें से आप कह सकते हो कि दो क्वेश्चन तो सिर्फ सी ओ पी बेस्ड थे, हैं? आ, कम से कम जो है दो दो क्वेश्चन तुम्हारे थर्मोडायनेमिक प्रोसेस पे थे, लेकिन वो भी न्यूमेरिकल ही थे। एक एक, एक क्वेश्चन आया था पी वी स्क्वायर पे, है ना। इसी तरीके से कुछ हमारे गैसियस लॉ पे भी सवाल आया हुआ था कि स्थिर दाब पर किसी गैस का टेम्परेचर सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड, ये भी एक क्वेश्चन आया था, स्थिर दाब पर किसी गैस का टेम्परेचर सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड बच्चा। और इसको तब तक गर्म करते हैं जब तक कि इसका टेम्परेचर जो है, जब तक कि इसका टेम्परेचर तीन गुना ना हो जाए, या जब तक इसका वॉल्यूम तीन गुना ना हो जाए। तो बच्चा अगर वॉल्यूम तीन गुना हो जाएगा तो इसका सीधा सा मतलब है कि टेम्परेचर भी तीन गुना होगा। तो सत्ताईस का तीन गुना मत करना, के, केल्विन बना के तीन गुना करना। तो सत्ताईस का तीन गुना केल्विन बनाओगे पहले तीन सौ, और तीन सौ का तीन गुना हो जाएगा उस तरीके से नौ सौ, फिर घटा देना था, सेंटीग्रेड में आंसर था, है ना। तो थर्मोडायनेमिक्स से ओवरऑल जो है हमारे लगभग पांच से छह क्वेश्चन थे थर्मोडायनेमिक्स से टोटल। हो सकता है कि इससे ज्यादा ही रहे हों ओवरऑल। अगर पांच से छह न आप कहे कि इसको सात से आठ कहिए कम से कम, क्योंकि बहुत सारे न्यूमेरिकल मेरे माइंड में आ भी नहीं रहे हैं। उसके बाद जो एक और वेटेज जो सबसे ज्यादा था वो था तुम्हारा मॉस, जिसको आप सोम भी कहते हो, सोम। सोम के कम से कम दस से बारह क्वेश्चन थे, हाँ दस से बारह क्वेश्चन, ठीक है। सोम में लगभग हर चैप्टर को छुआ था, चाहे वो पहला वाला चैप्टर हो, है दस क्वेश्चन मानिए, बारह भी नहीं, दस क्वेश्चन के आसपास मानिए सोम के, ठीक है। उसके अलावा जो है S F D B M D वाला था, उसके अलावा स्लोप एंड डिफ्लेक्शन था, ठीक है। स्लोप एंड डिफ्लेक्शन से भी सवाल आया था, न्यूमेरिकल आया था। तो सोम से भी आप कह सकते हो न्यूमेरिकल वाला ही टॉपिक ज्यादातर इसने छुआ हुआ था। क्वेश्चन टोटल दस थे, चाहे वो थ्योरी वाले हो या फिर न्यूमेरिकल वाले है। इसके अलावा जो है आपका एम टी टी एम मेटल cutting या एम टी टी एम से भी बहुत सारे प्रश्न आए थे। मशीन टूल टेक्नोलॉजी पे जो न्यूमेरिकल बनते हैं, चाहे वो हमारा फीड हो, डेप्थ ऑफ कट हो, है ना, इस पर भी कम से कम पांच से छह क्वेश्चन थे बच्चा, पांच से छह क्वेश्चन है। इस बार एम एम एस से कम क्वेश्चन आए थे, वैसे ऐसा हर बार नहीं होता, इस बार एम एम एस से सिर्फ दो से तीन क्वेश्चन आए थे। एक तो प्योर आयरन का मेल्टिंग टेम्परेचर पूछा गया था, पंद्रह सौ उनतालीस डिग्री सेंटीग्रेड होता है, और दूसरा प्लेटिनम की क्रिस्टल स्ट्रक्चर पूछी गई थी कि प्लेटिनम में कैसी क्रिस्टल स्ट्रक्चर होती है, है पढ़ते हो ना गोल्ड और सिल्वर, इन सब में कौन कौन सी क्रिस्टल स्ट्रक्चर होती है, तो प्लेटिनम की पूछी गई थी, है। तो लगभग एम एम एस से दो से तीन क्वेश्चन आए थे, ठीक है। अच्छा, सोम हो गया, एम एम एस हो गया, फ्लूइड फ्लूइड मैकेनिक्स हमेशा इसरो कम देता है, इसरो में फ्लूइड मैकेनिक्स से ज्यादा क्वेश्चन नहीं आते, है ना। तो इस बार भी फ्लूइड मैकेनिक्स से ज्यादा क्वेश्चन नहीं आए थे, लगभग तीन से चार, जो सब्जेक्ट तो बहुत बड़ा है, तो सिर्फ तीन से चार क्वेश्चन तुम्हारे फ्लूइड मैकेनिक्स से आए थे, और वो तीन से चार क्वेश्चन में भी न्यूमेरिकल ही थे, है ना।
लेकिन न्यूमेरिकल स्टे ऐसे थे फ्लूइड मैकेनिक्स के जो बिना कैलकुलेटर से नहीं सॉल्व हो रहा था। एक्चुअली मुझसे तो नहीं सॉल्व हुआ क्योंकि उसमें बहुत सारा डेटा हुआ था। हाँ, एक दो न्यूमेरिकल थे जो आसान भी थे फ्लूइड मैकेनिक्स के। ओके, तो ये हमारा कह सकते हो फ्लूइड मैकेनिक्स का वेटेज था। इसके अलावा और अगर मैं वेटेज की बात करता हूं तो मैं टॉम से भी कह सकता हूं कि टॉम से भी क्वेश्चन था। टॉम से भी ज्यादा क्वेश्चन नहीं थे, सिर्फ तीन से चार थे। एक तो ये पूछा गया था कि स्ट्रक्चर की डिग्री ऑफ फ्रीडम कितनी होती है, है जीरो होती है। ओके, गियर से सवाल था, गियर के साथ साथ एक वो आता है ना चैन एंड स्प्रॉकेट, उससे सवाल था, प्रश्न था, है ना। तो लगभग तीन से चार क्वेश्चन तुम्हारे जो है थ्योरी ऑफ मशीन से भी थे। कैम फॉलोअर नहीं पूछा गया था, है। स्प्रिंग, स्प्रिंग जबकि इसरो का सबसे कॉमन सा सवाल वो होता है और स्प्रिंग डेफिनेटली आती है, जबकि स्प्रिंग से भी इस बार कोई सवाल नहीं था। हाँ बिल्कुल, स्प्रिंग से भी कोई सवाल नहीं था, ठीक है। उसके अलावा प्रोडक्शन, प्रोडक्शन प्रोडक्शन से भी अच्छा खासा सवाल था। अगर मैं सारा प्रोडक्शन मान लूं, मेटल कटिंग को उठा लूं, मेटल कटिंग के साथ साथ मैं उससे उठा लूं, ए, ए, क्या बोलते हैं, जितने भी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस होते हैं उन सबसे भी उठा लूं, तो लगभग दस क्वेश्चन जो है हमारे प्रोडक्शन से आया हुआ था, सारा प्रोडक्शन। जैसे मेटल कटिंग से अच्छा खासी चीजें आई थी, मेटल कटिंग के साथ साथ और भी बहुत सारे एमटीटी, मेटल कटिंग के साथ मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में कास्टिंग से भी एट एट क्वेश्चन था, ज्यादा नहीं था। वेल्डिंग से एक न्यूमेरिकल था, है ना। इस तरीके से जो है हमारा प्रोडक्शन से लगभग इतना वेटेज था। और मुझे ज्यादातर क्वेश्चन याद भी हैं, हैं कि कौन कौन से। ओवरऑल अगर मैं पूछूं कि पेपर का लेवल कैसा था, तो मैं इसको पेपर का लेवल को मॉडरेट कहूंगा। मॉडरेट इसलिए कहूंगा क्योंकि इसरो एक बड़ा एग्जाम है और इस बड़े एग्जाम में पेपर का जो स्टैंडर्ड रहता है वो हमेशा मेंटेन रहता है ना। तो ओवरऑल मुझसे अगर पूछा जाए कि पेपर का स्टैंडर्ड कैसा था, तो मैं तो कहूंगा बच्चा मॉडरेट था, कठिन नहीं था, मॉडरेट था, है ना। न्यूमेरिकल थे, लेकिन सबको पता है कि पूरा जग जाहिर है कि इसरो हमेशा जो है न्यूमेरिकल के बल पे ही आपका पेपर लेता है। और अगर मैं इसके cut off की बात करता हूं कि सर इसका cut off क्या जाना चाहिए, क्या जाना चाहिए इसका cut off, तो मैं ऐसा कह सकता हूं कि अगर अस्सी नंबर में से आप पैंसठ सही करके आए हो, मतलब आपके पैंसठ नंबर आ जा रहे हैं, अस्सी में से कितने आ जा रहा है, पैंसठ आ जा रहा है, मैं तो आप जो है इसमें सेलेक्ट हो जाओगे। लेकिन ये जो सिलेक्शन होगा आपका बच्चा, ये सिलेक्शन जो होगा ये कह सकते हो आगे वाले फेज के लिए होगा। आगे वाले फेज का मतलब ये है कि जो स्किल टेस्ट होता है सर उसके लिए होगा ना। तो अस्सी में से अगर पैंसठ स्कोर आपका आया है तो आप कहीं ना कहीं जो है फेज स्किल टेस्ट के लिए सेलेक्ट हो जाओगे। तो दस पांच पंद्रह और पंद्रह तीन अठारह, अठारह चार बाईस, बाईस चार छब्बीस, छब्बीस दस छत्तीस है, यहां कितना बताया छत्तीस आठ पैंतालीस, पैंतालीस। और भी क्वेश्चन थे, मुझे इतना ज्यादा अच्छे से याद नहीं आ पा रहा, लेकिन और भी टॉपिक थे। कौन कौन से और टॉपिक छूटे, मशीन डिजाइन छूटा हुआ है, मशीन डिजाइन से भी क्वेश्चन थे, है। आपको कुछ टाइम पूछा जा रहा था कि इसका टाइम कितना होना चाहिए, इसका टाइम कितना होना चाहिए, ठीक है। और कोई इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट छूटा हुआ है, फ्लूइड मैकेनिक्स, जब अच्छा थर्मोडायनेमिक्स के अलावा भी मैंने बहुत सारी चीजें छोड़ी। आईसी इंजन, आईसी इंजन से आपके दो प्रश्न थे, हम्म आई सी इंजन से दो प्रश्न थे, रेफ्रिजरेशन से प्रश्न नहीं था, बिल्कुल नहीं था, थर्मल पावर प्लांट से बिल्कुल प्रश्न नहीं था, कंप्रेसर से भी बिल्कुल प्रश्न नहीं था, है ना। प्रोडक्शन से अच्छा खासा सवाल आए थे। ओके, ऐसे ढेर सारे टॉपिक पूछे गए थे, ठीक है। तो मैंने सोचा कि मैंने अगर इसरो का एग्जाम दिया है तो मैं एक बार जो है आपके साथ डिस्कस कर सकूं कि पेपर कैसा आया था। पेपर अच्छा था, लेकिन ये पेपर वही लोग सॉल्व कर सकते हैं जो लगातार टेक्निकल पढ़ते हैं। अगर आपने बीच में टेक्निकल को छोड़ दिया तो फिर आप इसके न्यूमेरिकल को नहीं लगा सकते। मुझे तो कई बार न्यूमेरिकल के फॉर्मूले नहीं याद थे, मैंने as a basic concept solve किया। बेसिक कॉन्सेप्ट का मतलब यह है कि मुझे सवाल में दिया गया है आ, सवाल में दिया गया है एम एम क्यूब पर ए, पर एम एम क्यूब क्या था, जूल पर एम एम क्यूब। मुझे एक सवाल दिया मिला था जूल पर एम एम क्यूब, और उसका मैंने मल्टीप्लाई कर दिया एम एम क्यूब पर सेकेंड से, और जैसे ही मल्टीप्लाई किया तो मुझे पावर मिली। तो दो तीन सवालों में मुझसे पावर पूछी रही थी, है, तो मैंने इस वाले टर्म का इस वाले टर्म के साथ मल्टीप्लाई किया, मात्रक बन गया, और मात्रक बन गया, यूनिट बन गई, पावर निकल आई। मुझे नहीं याद आ रहा था फॉर्मूला, क्योंकि बहुत दिनों से मैंने खुद नहीं टेक्निकल किसी इंस्टीट्यूट में पढ़ा है ना पढ़ाया है। लेकिन पिछले दस सालों से अगर मैंने टेक्निकल पढ़ा रखा है तो मुझे थोड़ा बहुत तो याद था कि हाँ यार ऐसा ऐसा होता है, है ना। तो ओवरऑल जो है आप सिक्सटी फाइव प्लस लाते हो बच्चा तो इसमें सिलेक्शन के चांस श्योर रहेंगे। और पेपर का जो स्टैंडर्ड था वो मॉडरेट लेवल का था, मॉडरेट टू हाई। ओके, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्त। आप सब लोग मुझे ये भी कमेंट करिएगा इस वीडियो में लास्ट में कि आपका स्कोर कितना हुआ इसरो के अभी सतीश धवन चार जून को जो पेपर हुआ है, है ना। फिर आप देखिएगा कि हाँ आपका कमेंट जो स्कोर है वो आसपास है कि नहीं है सिक्सटी फाइव के, ठीक है। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्त।